प्रतियोगी परिच्चा में बार बार फेल होते हैं ये चात्र सभी चात्र इस वीडियो को छोटा से वीडियो है पूरा देखें और जरूर देखें कि आखिरकार कौन से ऐसे अवगुल हैं जिनकी वज़े से चात्रों का 10-10 साल से प्री ही ने निकलता है तो नमबर एक अव मेरे औस नमबर आते थे इसलिए मैं पीसे नहीं बन सकता मैं टीजीटी पीजीटी भी नहीं बन सकता यह रिजर्वेशन यह करप्शन है मेरा कुछ नहीं हो पाएगा नोक्रियां नहीं आती है तो यह नकरात्मक सोच को हटा दें पाजटिव सोचें और हर पढ़ने वाले की नोक्री लगती है जो इससा का रात्मक सोच रखता है और समय भी नहीं लगता है दूसरा दूसरी सबसारा बड़ा कारण वह सही पार्टकरम और सही रणनीती का आभाव विद्यार्थियों की एक आदत होती है अगर जैसे कि हर किसी विद्यार्थी का एक सब्जेक्ट हो परिच्छा के लिए जो रणनीती हो उसका पालन करें और जो भी पाठकरम पूरत तैयार करें तीसरा पढ़ाई टालने की कोशिस का स्वभाव यह खासतोर से यूपी बोर्ड और उत्तर प्रदेश के चात्रों में ऐसी चीज़ें होती है कि वह आज नहीं कल से अभी दीप पाल पाते कुछ नहीं कर पाते हैं इसलिए पहले से ही पढ़ाई करना चाहिए जिस दिन आप आवेदन करते हैं प्रीका उसी दिन से ही पूरी मेंस की तयारी और इंटर्भी बना करके शुरू करते हैं यह पर देसा की लिखा पढ़ाई टालने का सभाव ऐसा बिलकुल भी चौ में तो एक पक्का कारण है कि आपका ग्रुप आप बैठते हैं उड़ते हैं जिन से चर्चा करते हैं जिनके साथ पढ़ाई करते हैं जहां पर रहते हैं उसकी बारे में विचार करने की आवशक्ता है आप लोगों ने देखा होगा अभी हाली में परिणा पीचेस का आया एक ही परिवार से भाई बहन का चेहन हुआ है अक्सर हम लोगों ने सुनत ऐसा नहीं कि डियाने में कुछ है ऐसा बिलकुल भी नहीं है और इसलिए उच्छे तमार्ग दर्शन उनको मिलता है और एक साथ पढ़ाई करते हैं और इसलिए इनका चेहन होता है इ नatics आपको motivate हो सकते हैं और ये सबसे बड़ा factor है यात रखी afterwards में आ इस पर नहीं करना ये बात हो रही है मेंस परिच्चा की हैन्ड्राइटिंग का भी थोड़ा प्रभाव पढ़ता है ऐसी बात बिलकुल भी नहीं है जिनके हैं राइटिंग घराबन को चैन नहीं होता है उनका भी चैन होता है लेकिन इसका भी कुछ ना कुछ प्रवाव पढ़ता है यह देखा यह कटू सकते हैं और खास तोर से वर्तिनी में अशुद्या नहीं होने चाहिए और हैंड राइटिंग इस पस्ट होने चाहिए अगर बहुत सुंदर तो